जय मातादी आज फिर से मैं आपके सामने उपस्थित होई हूँ आपके लिए सटीक टोट के लेकर हर बार आपके सामने अलग-अलग टोट के लेकर उपस्थित होती हूँ ताकि आपको आपका मन चाहा प्यार हासिल हो जाए क्योंकि प्यार ये एहसास तो हर किसी को हो जाता है लेकिन प्यार पाँ हर कोई नहीं पाता है किसी किसी को ही उनका प्यार हासिल हो पाता है यदि आप उन लोगों में से हैं जिनको अपना प्यार नहीं मिल पा रहा है आप किसी इस्तरी को चाते हैं और उनको पूर्ण रूप से अपना बनाना चाहते है तो आज का ये टोटका आपके लिए बहुत फायदे मनसाबित होने वाला है तो चलिए मैं आपको बताती हूँ ये टोटका किस प्रकार से करना होगा कैसे करना होगा इस वीडियो को अंत तक देखेगा ताकि ठीक प्रकार से आपको ये समझा जाए कि ये टोटका किस तरीके से करना है ताकि आपको इसका लाब पूर्ण रूप से प्राफ्थ हो पाए आपको करना क्या होगा आपको लेना होगा एक लाल रंगा मारकर और साथ ही लेना होगा आपको एक वाइट कलर का पेपर जी हाँ, इन दोनों के दुआरा आप इस उपाय को यदि करते हैं तो आपको आपका प्यार जरूर हासिल हो जाता है आपको इस पेपर के उपर लिखना होगा उस इस्तरी या उस पुरुष का नाम जिसको आप पाना चाहते हैं यदि आप इस्तरी हैं और आप किसी पुरुष को पाना चाहते हैं तो आप इस पेपर पर पहले उस पुरुष का नाम लिखें जैसे सपोज आप जिसको चाहते हैं उनका नाम है सुरेश आप यहाँ पर सुरेश लिखते हैं उसके बाद आपको क्या करना है लगाना है प्लस का साइन इस तरीके से यह प्लस का साइन लगाने के बाद आपको लिखना है अपना नाम जैसे कि आपका नाम सपोज सीमा है आपको लिखना है सीमा यह आपने लिख दिया सुरेश इस तरीके से आप इसको फोल्ड कर लीजे इसको फोल्ड करने के बाद आपको करना क्या होगा इसको आपको जलाना होगा लेकिन जलाने से पहले आपको करना होगा एक मंत्र का उच्चारण मंत्र मैं आपको बता देती हूँ लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा मंत्र का उच्चारण आपको ठीक प्रकार से करना होगा क्योंकि है मंत्र हमारी गुरु माताजी के दुआरा सिध किया जाते हैं बहुत तपस्या की है गुरु माताजी ने आप लोगों के लिए ये मंत्र लाने के लिए ये जो टोटके हैं ये अचूक टोटके लाने के लिए ये मंत्र सिध किया गया है और ये टोट का भी सिध है ये करने के बाद अवश्य ही आपको लाप राप्त होगा मंत्र का उच्चारण में आपको बताती हूँ कौन से मंत्र का आपको उच्चारण करना है आपको जिस मंत्र का उच्चारण करना है वे मंत्र है ओम नमो सर्वे सर्वेश्वर वशम वश्माई नमा इस मंत्र का आपको उच्चारन करना है उसके बाद आपको उस व्यक्ति को ध्यान में लाना है जिसको आप पाना चाहते हैं इस कागस को जलाना है जलाने के बाद इसकी राक को दो भागों में विभाजित कर देना है बाटने के बाद उसका एक हिस्सा आपको बहते जल में प्रभा कर देना है और दूसरा हिस्सा जिस व्यक्ति को अपने वश में करना चाहते हैं उसके घर के पीछे डाल देना है यकीन मानिएगा मात्र दो घंटे के अंदर आपके पास दोड़ा चला आएगा और दो या तीन दिनों के अंदर पूर्ण रोब से आपके वश में हो जाएगा ये टोटका सरल तो है ही साथ ही असरदार भी है आप इस टोटके को अवश्य कीजेगा आपका मन चाहा प्यार आपको हासिल हो जाएगा टोटका नहीं समझ आया है या टोटका करने की विदी नहीं समझ आई ह तो गुरु मादा जी से भी संपर्ग कर सकते हैं